ह्यूमन लाइफ में प्रॉब्लम्स आती ही इसलिए हैं कि हम उन्हें टैकल करना सीख लें, हम उन प्रॉब्लम्स को सिचुएशंस में कन्वर्ट करना सीख लें, और जब हम अपने लिए किसी प्रॉब्लम को सिचुएशन में कन्वर्ट कर लेते हैं तो अब हम रेडी होते हैं औरों की मदद करने के लिए कि उनकी लाइफ में जो प्रॉब्लम चल रही है, मिलती जुलती प्रॉब्लम्स, उन्हें कैसे प्रॉब्लम से सिचुएशन बनाया जा सकता है, ये उन्हें सिखाया जा सकता है। आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को आप सिचुएशन कैसे बना सकते हैं? क्या आपने अपने लिए किसी प्रॉब्लम को सॉल्व किया है, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे कितना छोटा हो, चाहे वो कितना कॉम्प्लिकेटेड हो? अगर आप उस प्रॉब्लम से ऊपर उठ पाए हैं तो इसका मतलब है कि आपने अपने लिए उस प्रॉब्लम को एक सिचुएशन तो बनाया ही है। और अगर आपने अपने लिए उस प्रॉब्लम को सिचुएशन बनाया है तो आप डेफिनेटली दूसरों की मदद कर सकते हैं कि वे अपने लाइफ के प्रॉब्लम्स को सिचुएशंस में कन्वर्ट कर लें। जब आप ऐसा कर लेते हो तो आप एक प्रकार से अपना lifepurpose फुलफिल करते हो, क्योंकि ह्यूमन लाइफ में प्रॉब्लम्स इंसान को पनिशमेंट देने के लिए नहीं आती। ह्यूमन लाइफ में प्रॉब्लम्स आती ही इसलिए हैं क्योंकि हमें अपने आप को ठीक करके या अपनी प्रॉब्लम को डील करके दूसरों को उस रास्ते पर चलाना होता है। इसीलिए ये सिचुएशंस आती हैं, इसीलिए इतने मनुष्य और इतने वैरायटी प्रॉब्लम्स के, और हर मनुष्य का उसे डील करने का या टैकल करने का तरीका अलग होता है और वो एक यूनिक तरीका बन जाता है और वो यूनिक तरीका फिर वो दूसरों को सिखा सकता है।